मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, पिछले दो महीने से पूरा देश कुरोना महमारी की चुनोती और लोगडाउन के चलते रोजी रोटी रोजगार के गंबीर आर्थिक संकत से गुजर रहा है। देश की अजादी के बाद पहले बाद दर्द का वो मंजर सब ने देखा कि लाकु मस्दूर, नंगे पाव, भूके प्यासे, बहर दवाई और सादन के सैक्रो हजारो किलोमेटर पैदल चलकर घार वापस जाने को मजबूर हो गए। उनका दर्द, उनकी पीरा, उनकी सिस्की देश में हर दिल ने सुनी पर शायद सरकार ने नहीं। करोरो रोजगार चले गए, लाको दंदे चौपत हो गए, हर खाने बंद हो गए, किसान को फासल बेजने के लिए दर्दर की थोकरे खानी पड़ी। यह पीरा पूरे देश ने जहे ली, पर शायद सरकार को इसका अंदाजा ही नहीं हुआ। पहली दिन से ही मेरे सभी कांगरेस के सब सात्यों ने, अर्थ सास्त्रियों ने, समाज शास्त्रियों ने और समाज के अग्रणी हर व्यक्ती ने बार बार सरकार को यह कहा, कि यह वक्त आगे बर कर घाव पर मरम लगाने का है, मजदूर हो या किसान, उद्योग हो या छोटा दुकंदार, सरकार द्वारा सब की मदद करने का है। ना जाने क्यों केंद्र सरकार यह बात समझने और लागू करने से लगतार इंकार कर रही है। इसलिए कांग्रिस के साथियों ने फैसला लिया है कि भारत की आवास बुलंड करने का यह समाचिक अभियान चलाना है। हमारा केंद्र सरकार से फिर अगरह है कि खजाने का ताला खूलिए और जरूरत मंदों को राहत दीजिए। हर परिवार को छे महीने के लिए साथ अजार पाच सो रुपए प्रतिमा सीदे कैश बुक्तान करें और उसमें से दास अजार रुपए पोरन दें। मजदूरों को सुरक्षित और मुफ्ट यात्र का इंतजाम करके घर पहुचाएं और उनके लिए रोजी रोती और राशन का इंतजाम भी करें। महात्मा गांधी नरेगा में दो सो दिन का काम सुनिश्चित करें जिसे गाउं में ही रोजगार में सकें। छोटे और लगू उड्योगों को लोन देने की बज़ाए आर्थिक मादद दीजें ताकि करोरों नौक्रिया भी बचें और देश की तरक्षी भी हो। आज इसी करी में देशबार से कांग्रेस समर्तक, कांग्रेस नेता, कर्यकर्ता, पदारीकारी सोशल मीडिया के माद्यम से एक बार फिर सरकार के सामने ये मांगे धोरा रहे हैं। मेरा आप से निवेदन है कि आप भी इस मुहीम में जुड़िये, अपनी परिशानी साजा कीजिये, ताकि हम आपकी आवास को और बुलांद कर सके। संकत की इस घड़ी में हम सब हर देशवासी के साथ हैं और मिलकर इन मुश्किल हलातों पर अवश्य जीच खासिल करेंगे। स्यासी तफदीर यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान पर किलिक करें ताकि आपको सबसे पहले खबरे मिलती रहें।